इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। वैनिरेक्स एलिस सिर्फ एक कॉंबिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल बल्गम वाली खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह नाक, श्वासनली और फेफडों में बल्गम को पतला करता है, जिससे बल्गम को बाहर निकालना आसान हो जाता है। यह नाक बहने, छीकने, खुजली और आँखों से पानी निकलने की समस्या से भी राहत देता है। वैनिरेक्स एलेस सिर्फ को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है। डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है। अपनी हिल्थ के टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्यूंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं। इसके सबसे आम साइड इफेक्ट में चली आना, डायरिया, यानी की दस्थ, पेट में दर्द, उल्टी, मानस्पेशियों में क्राम्प, सिर्दर्द, त्वचा पर रैश और हृदे गती बढ़ना हैं। इनमें से अधिकान शस्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं, तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा से नींद आ सकती हैं। इसलिए जब तक आप यह ना जान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसके लिए मानसिक फोकस की जरुरत होती है। दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आपको किड्नी से जुड़ी कोई बीमारी है तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए ताकि डॉक्टर आपके लिए उपयुक्त खुराग पर्ची पर लिख सके। विडियो को पूरा देखने के अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद